हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है आप लोगों को। आज मैं india के बारे में कुछ बातें बताना चाहूंगा। ये देखो, ये हमारा india है। गूगल अर्थ के अंदर ऐसा हमारा india दिखाई देता है। इस india के बारे में थोड़े डिटेल्स हम डिस्कस करेंगे, हमारे भारत के बारे में हम कुछ चीजें जानेंगे जो बहुत बेसिक्स और फंडामेंटल है। अगर आप एडवांस लेवल की नॉलेज के लिए यहाँ पर आए हैं तो इस वीडियो पे आपको रुकने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं बहुत बेसिक्स बताने वाला हूँ भारत के बारे में। तो शुरू करते हैं। देखो भैया, india का जो एक्चुअल नाम है वो है रिपब्लिक ऑफ india. ऑफिशियली हम कहीं भी जाते हैं तो हम बोलते हैं रिपब्लिक ऑफ india. रिपब्लिक का मतलब होता है गणराज्य, यानी कि ऐसा कंट्री जिसके पास कॉन्स्टिट्यूशन है और जो कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करता है उसे हम क्या कहते हैं, रिपब्लिक कहते हैं। तो रिपब्लिक ऑफ india, भारत, हिंदुस्तान, ये भी हमारे ही नाम है। बट अगर कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से देखेंगे तो हमारे पास दो लीगल नाम है, एक लीगल नाम है india और दूसरा लीगल नाम है भारत। हम दुनिया के सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड कंट्री हैं। चाइना को हमने क्रॉस कर दिया है और हम बन चुके हैं पूरे विश्व के सबसे ज्यादा पॉपुलेशन वाले कंट्री। हमारा जो लैंड मास है वो सेवेंथ नंबर पे आता है। जो हमारा लैंड का एरिया है वो सेवेंथ नंबर पे रैंक है। फर्स्ट रैंक आपको ऑलरेडी पता होगा रशिया है। पॉपुलेशन में हम फर्स्ट हैं, सेकेंड नंबर पे चाइना है। कुछ छोटी मोटी चीजें अगर आप देखिएगा तो हमारा जो मोटो है वो क्या है, सत्यमेव जयते। I hope आप लोगों को दिख रहा होगा, मैं इसको थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ। I think this is enough, right. तो मोटो हमारा क्या है, सत्यमेव जयते। ये सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, अशोका, जो कि अशोक, अशोक कौन थे? अशोक एक राजा थे टू थाउजेंड इयर्स अगो, जो कि मौर्य साम्राज्य के, यानी कि मौर्य डायनेस्टी के थे। तो मौर्य डायनेस्टी के जो थर्ड किंग थे, सबसे पहले थे कौन, चंद्रगुप्त मौर्य, उसके बाद थे उनके बेटे जिनका नाम मैं भूल रहा हूँ थोड़ा, बिंदुसार या समथिंग था, एंड then third number पर अशोक थे। अशोक के जो स्तंभ है, अशोक का जो स्तंभ था उस पर लिखा हुआ था सत्यमेव जयते, यानी कि सत्य की जीत होगी, ट्रुथ अलोन ट्रायम्फ्स इंग्लिश में बोलते हैं। तो ये हमारा मोटो है, india का मोटो है। हमारा जो एंथम है, देखो यहाँ पर दो चीजें हैं देखना, एक एंथम है और एक है सॉन्ग। दोनों में डिफरेंस क्या होता है, दोनों डिफरेंट होती हैं, ठीक है। एंथम जो होता है वो है जनगण मन हमारा, आप ऑलरेडी स्कूल में गाते होंगे, और जो नेशनल सॉन्ग है वो वंदे मातरम है। एंथम को हिंदी में गान बोलते हैं, राष्ट्रगान, और नेशनल सॉन्ग को बोलते हैं राष्ट्रगीत, ठीक है। ये प्ले कर देता मैं, बट हो सकता है कॉपीराइट का इशू आ जाए, इसलिए मैं प्ले नहीं करता, और एक बार प्ले करूंगा तो फिर पूरा अपन को सुनना पड़ेगा, राइट, और हम फिर वो उतना टाइम हमारे पास है नहीं। आ, ये मैप है, ये मैप क्यों खुल गया भाई साहब, बंद हो जा तू। मैप बंद कैसे करें, बैक, ठीक है। हाँ, आगे बढ़ते हैं। भारत का मैप यहाँ पर देखो, ये जो दो ग्रीन दिख रहे हैं ना हल्के हल्के वाले, ये देखो डार्क ग्रीन है, और ये ऊपर में दो जो हैं वो हैं ग्रीन जो हल्के हैं। ये ग्रीन क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि लीगली रूल वाइज हमारा पूरा कंट्री ये है, लेकिन रियलिटी में इधर वाला जो ग्रीन है उसको पाकिस्तान ने कब्जा कर रखा है, जिसे हम पी ओ के बोलते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। और ये इस साइड वाले जो ग्रीन है वो चाइना ने कब्जा कर रखा है, जिसे हम अक्षय चिन्ह बोलते हैं। तो अक्षय चिन्ह का एरिया चाइना के पास है और पी ओ के का एरिया जो है वो पाकिस्तान के पास है। थर्टी परसेंट पाकिस्तान के पास है कश्मीर, टेन परसेंट चाइना के पास है और फोर्टी परसेंट हमारे पास है।
आगे बढ़ेंगे हम तो हमें रियलाइज होता है कि जो हमारा कैपिटल है उसका नाम है न्यू दिल्ली। सिर्फ दिल्ली नहीं कहना है, अगर हमारा कैपिटल पूछा जाए तो दिल्ली नहीं है, न्यू दिल्ली है, ठीक है। आ, उधर हमारा <laughs> ट्यूबलाइट लटका था वो मुड़ गया, मैं डर गया, भूत वूत आया क्या। चलो, लार्जेस्ट सिटी जो है हमारे यहाँ वो है मुंबई, और मेट्रोपॉलिटन एरिया में अगर देखोगे तो वो दिल्ली है। अगला जो आता है ऑफिशियल लैंग्वेजेस। ऑफिशियल देखो, ऑफिशियल हिंदी और इंग्लिश तो है ही, पर साथ ही साथ में और भी बीस, टोटल बाईस ऐसे लैंग्वेजेस है हमारे यहाँ जिसको हम ऑफिशियल मानते हैं। तो मेन जो है वो हिंदी इंग्लिश है, मेन मतलब कि ज्यादातर यूज होता है, बट हर स्टेट के पास अपना खुद का ऑफिशियल लैंग्वेज है। महाराष्ट्र के पास मराठी है, गुजरात के पास गुजराती है, बंगाल के पास बंगाली है, वैसे करके बाईस ऑफिशियल लैंग्वेजेस हमारे पास है। नेशनल लैंग्वेज कोई सा नहीं है, हिंदी को नेशनल लैंग्वेज मत समझिएगा, there is no national language in India. आगे बढ़ते हैं, नेटिव लैंग्वेजेस चार सौ सैंतालीस लिखे हुए हैं, पर इसके अलावा थाउजेंड्स ऑफ मोर लैंग्वेजेस हैं जो धीरे धीरे करके खत्म होती जा रही हैं, क्योंकि उसको बोलने वाले लोग धीरे धीरे करके खत्म होते जा रहे हैं, इस वजह से। नहीं तो एक टाइम था जब अंग्रेज आए थे हमारे यहाँ, उन्होंने सर्वे कराया था, तो there were thousands of different languages in India. आप सोच के देखो, थाउजेंड्स ऑफ डिफरेंट लैंग्वेज। हमारी एक कहावत भी है ना कि कोश कोश में बदले पानी, चार कोश में वाणी, ऐसा कुछ। तो उसका कहने का मतलब है कि बहुत ही कम डिस्टेंस में हमारा पानी का टेस्ट बदल जाता है और बहुत ही कम डिस्टेंस पे लैंग्वेज भी बदल जाती है। रिलीजन आप देखोगे तो मेन रिलीजन जितने भी पूरे दुनिया में वो सारे India में पाए जाते हैं। सबसे ज्यादा हमारा पॉपुलेशन हिंदुइज्म का India के अंदर। इस्लाम जो है वो सेकंड नंबर पे आता है with fourteen percent of population. Third number पे क्रिश्चियनिटी है, सिखिज्म। ये India की बात चल रही है, ये दो हज़ार ग्यारह का डेटा है, हो सकता है अभी इसमें डिफरेंस आ जाए, अभी का जो डेटा आएगा अपडेट होगा तो हो सकता है हिंदूज थोड़े कम हो जाएंगे, इस्लाम का पॉपुलेशन बढ़ा है, क्रिश्चियनिटी भी हो सकता है फाइव परसेंट तक पहुंच गए होंगे। अभी पुराना डेटा है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। और थर्ड नंबर फोर्थ नंबर पे सिखिज्म है, फिर बुद्धिज्म है, फिर जैनिज्म है, और उसके बाद अनएफिलिएटेड मतलब कि बहुत सारे छोटे मोटे रिलीजन हो गए, और ये अदर हो गए, ठीक है। ये मैं क्या बार बार क्लिक कर दे रहा हूँ, हम्म कहाँ थे अपन, ओके नेक्स्ट। गवर्नमेंट्स में देख लोगे आप तो अभी के जो हमारे प्रेसिडेंट है वो कौन है, द्रौपदी मुर्मू जी हैं, जो कि आदिवासी कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं। वाइस प्रेसिडेंट जनदीप जन जगदीप धनखड़ हैं, ये sainik school से ही पढ़े हुए हैं, तो हमारे ही एलुमनी हैं एक तरीके से कह सकते हो। हम जिस चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिस स्कूल में जाने की, उसमें ऑलरेडी जगदीप जो है, जगदीप धनखड़ वहां से पढ़े हुए हैं। मैं भी sainik school से ही पढ़ा हूँ, ऑफकोर्स अलग sainik school से पढ़े हैं, मैं अंबिकापुर से पढ़ा हूँ, ये sainik school I think Chittorgarh से शायद पढ़े हैं। नरेंद्र मोदी को आप सब जानते हैं, प्राइम मिनिस्टर है हमारे। और जो हमारे चीफ जस्टिस हैं वो कौन है अभी, डी वाई चंद्रचूड़ जी हैं, जो अभी I think retire हो जाएंगे बहुत जल्दी, और उसके बाद एक नए चीफ जस्टिस आएंगे सुप्रीम कोर्ट के। फिर लेजिस्लेशन में आप देखोगे कि हमारा जो पार्लियामेंट है उसमें दो हाउसेस हैं, upper house lower house. Upper house को हम राज्यसभा बोलते हैं, लोअर हाउस को हम लोकसभा बोलते हैं। तो अपर हाउस हो गया राज्यसभा, लोअर हाउस हो गया लोकसभा, ठीक है।
आगे बढ़ने पे देखिएगा तो हमारा इंडिपेंडेंस बताया गया है कि हम इंडिपेंडेंट हुए थे, किससे हुए थे? यूनाइटेड किंगडम से हुए थे। यूनाइटेड किंगडम पहले ब्रिटेन था, ब्रिटेन में जब नॉर्दर्न आयरलैंड को जोड़ा गया तो ब्रिटेन और नॉर्दर्न आयरलैंड मिलके क्या बन गए? यूनाइटेड किंगडम बन गए। ब्रिटेन खुद में तीन कंट्रीज का कॉम्बिनेशन है। तीन कंट्री कौन कौन सी है ब्रिटेन में? इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स। तीन कंट्रीज को मिला के क्या बोलते हैं हम? The great Britain बोलते हैं। और उसमें नॉर्दर्न आयरलैंड को मिला दें तो वो पूरा क्या कहलाता है? United Kingdom. हमको आजादी कब मिली थी? फिफ्टींथ अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन को मिली थी। हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन कब अप्लाई किया? हमने अंग्रेजों का कॉन्स्टिट्यूशन कब हटाया? छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी को। तो हम तब बन गए रिपब्लिक। इसीलिए हम लोग फिफ्टींथ अगस्त को मनाते हैं इंडिपेंडेंस डे, छब्बीस जनवरी को मनाते हैं रिपब्लिक डे। थोड़ा फास्ट फास्ट चीजें चल रही हैं क्योंकि ये वीडियो मेरे को शॉर्ट रखना है। ये डेटा आप लोगों को शायद ऑलरेडी पता भी होगा कई सारा, बट हाँ आप देखते रहिए ताकि हो सकता है कुछ नई चीजें आपके आंखों के सामने आए। पॉपुलेशन वाइज आप देखोगे तो हमारा पॉपुलेशन अभी के टाइम पे एक एस्टिमेटेड पॉपुलेशन है, क्योंकि हर साल तो हम काउंटिंग नहीं करा सकते हैं, तो एक एस्टिमेशन है कि हम लोग around one billion forty two crore, English में कैसे पढ़ते हैं, हाँ one billion four hundred twenty eight million six hundred twenty seven thousand and six hundred sixty three का हमारा पॉपुलेशन है। ये इंटरनेशनल सिस्टम के हिसाब से। अगर हम हिंदी में या indian सिस्टम में बोलेंगे तो हम लोग एक अरब वन अरब forty two crore eighty six lakhs twenty seven thousand six hundred sixty three है। तो लगभग one point four billion one point four two billion की हमारी पॉपुलेशन है, जो कि काफी कम थी। मतलब लगभग देखो यहाँ पर बीस करोड़, पिछले बारह साल में बीस करोड़ नए लोग मतलब जुड़े हैं, मतलब पॉपुलेशन हमारा बढ़ा है, ठीक है। डेंसिटी से कोई फर्क नहीं पड़ता, डेंसिटी बस ये बताता है कि कितने कंजस्टेड में हम लोग रहते हैं। Not bad, ठीक है, बांग्लादेश जैसा तो कंजस्टेड नहीं है, बट स्टिल हमारी पॉपुलेशन ज्यादा है, इस वजह से डेंसिटी थोड़ा हाई है हमारा। थर्टीथ रैंक पे हम आते हैं, तीसरे रैंक पे, तो it's not bad. G D P अगर देखोगे तो जीडीपी हमारा जो है वो परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से और नॉमिनल, ये दोनों डिफरेंट होते हैं। हम लोग जनरली इसकी बात करते हैं नॉमिनल की। जीडीपी का मतलब होता है कि हमारे देश ने एक साल के अंदर में कितना प्रोडक्ट और कितना सर्विस प्रोड्यूस किया, ठीक है। तो जीडीपी नॉमिनल में हम लोग कितने हैं, फोर ट्रिलियन के आसपास हैं, और हमारी रैंक फिफ्थ नंबर पे आती है पूरे वर्ल्ड में अभी के टाइम पे। अगर पीपीपी के हिसाब से देखें तो हम लोग फोर्टीन पॉइंट फाइव ट्रिलियन की हमारी है और हमारी रैंकिंग फिफ्थ नहीं थर्ड है पीपीपी के हिसाब से। तो ज्यादातर लोग नॉमिनल के हिसाब से लेते हैं, बट पीपीपी पीपीपी क्या है मैं समझा दे रहा हूँ, परचेजिंग पावर पैरिटी क्या है। जैसे हर देश में ना चीजों का रेट अलग अलग है डिपेंडिंग ऑन कि उनकी कॉस्ट ऑफ लिविंग क्या है। जैसे अगर आप भारत में बाल कटवाने जाओगे तो किसी भी नॉर्मल रेगुलर शॉप पे जाओगे तो वो फिफ्टी रुपीज लेता है, ठीक है। लेकिन अगर वहीं यू एस में आप कहीं पर भी जाओगे, नॉर्मल दुकान में भी जाओगे, महंगे दुकान में नहीं, नॉर्मल दुकान में, तो भी वो पांच सौ रुपए से कम नहीं लेगा आपसे। तो वहां पर चीजें महंगी हैं, तो वहां का पीपीपी हाई है। तो होगा क्या कि अगर मैं आपको बोलूंगा कि आपको मैं सौ रुपए की सैलरी दे रहा हूँ, तो आप अगर India में सौ रुपए की सैलरी रख रहे हो तो आप अपने हेयर कट दो बार करवा सकते हो, लेकिन अगर आप अमेरिका में हो तो सौ रुपए में आप हेयर कट भी नहीं करवा पाओगे। तो this is why P P P बहुत अच्छी चीज है, बट इस पे कोई डिस्कशन नहीं करते हैं हम लोग मीडिया वगैरह पे, नॉमिनल पे ही बात करते हैं। नॉमिनल पे हम फिफ्थ रैंक पे अभी। आ, फिफ्थ नहीं सॉरी फोर्थ पे आ गए I think, हाँ फोर्थ पे आ गए हैं, मेरी मेरी गलती है। I think अभी रिसेंटली ही कुछ हुआ था, I think recently हमने जापान को पीछे किया है, तो हम शायद अभी फोर्थ नंबर पे आ चुके हैं जीडीपी नॉमिनल में, और तीन साल के अंदर में हम जर्मनी को पीछे कर देंगे और हम थर्ड नंबर पे आ जाएंगे। आ, ये सब देखने की इंपॉर्टेंस नहीं है। करेंसी आपको पता है indian रुपी है हमारा करेंसी। रुपी सिर्फ नहीं बोलना है, indian रुपी बोलना है, क्योंकि पाकिस्तान में भी रुपी चलता है तो पाकिस्तानी रुपी हो जाता है, तो हम क्या बोलेंगे, हमारी करेंसी पूरी क्या है, indian रुपी, ठीक है। ये सिंबल है, ये सिंबल बहुत रिसेंटली आया है, इनफैक्ट I think पंद्रह साल पंद्रह बीस साल पहले ये पंद्रह साल के अराउंड पहले ये सिंबल आया, उससे पहले सिंबल नहीं होता था, हम लोग सिर्फ I N R लिखते थे, ठीक है। जोन, टाइम जोन, इसका इंपॉर्टेंस नहीं है। हमारा डे का फॉर्मेट, पहले डेट लिखते हैं, फिर मंथ लिखते हैं, फिर ईयर लिखते हैं। अमेरिका में उल्टा होता है, अमेरिका में पहले मंथ लिखते हैं फिर डेट लिखते हैं, ठीक है। ये जो बेसिक्स थे ये मेरे को India के बारे में आपको बताने थे। यहाँ पर हम लोग एक वीडियो आने वाला है, उस वीडियो के लिए अगर वो वीडियो आपको इंटरेस्टिंग, क्या हो गया इसको, हाँ एक वीडियो आने वाला है जो काफी अच्छी तरीके से रिलीजन के कॉन्सेप्ट पे बनेगा। हिंदुइज्म का सेपरेट रिलीजन बनाऊंगा मैं, इस्लाम का, क्रिश्चियनिटी का, सिखिज्म का, सारे रिलीजन का एक सेपरेट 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 वीडियो बनेगा। उस वीडियो को आपको अगर देखना है आगे चल के तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत मजेदार कहानियां हैं, बताऊंगा मैं। हिंदुइज्म मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, मैं खुद एक सनातनी हूँ तो मुझे इसके बारे में काफी नॉलेज है, तो मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से वेद क्या होते हैं, सिद्धांत, सूर्य सिद्धांत क्या है, मैं आपको आगम के बारे में बताऊंगा, किस तरीके से टेम्पल का कंस्ट्रक्शन किया जाता है हिंदू रिलीजन में। उन सब के डेटा के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए श्रेय सर की क्लास। टाटा, बाय बाय, जय हिंद।